नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हरियाणा भारत में। मैं आपके साथ खुशबू खान। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे, लेकिन एक नजर अब तक की सुर्खियों पर। किसान आंदोलन का उनतीसवां दिन, किसानों ने बॉर्डर पर सरकार की बुद्धि शुद्धि के लिए किया हवन। देश भर में मनाया गया राष्ट्रीय किसान दिवस, सीएम मनोहर लाल खट्टर ने किसानों को दी बधाई। राष्ट्रीय किसान दिवस पर भी किसानों का विरोध जारी, किसानों ने आज भी रखा उपवास। झज्जर में मासूम के साथ दुष्कर्म के बाद हत्या मामले में सीएम मनोहर लाल खट्टर हुए सख्त, कहा जल्द करेंगे कार्रवाई। और प्रदेश में एसवाईएल पर सियासत तेज, कृषि मंत्री जेपी दलाल ने कहा पंजाब सरकार के खिलाफ होगी बड़ी रैलियां। खबरों में बढ़ते हैं विस्तार से। किसान आंदोलन का उनतीसवां दिन है और पिछले 28 दिनों से किसान नए कृषि कानून को वापस लेने की मांग कर रहे हैं। एक और जहां किसानों की मांग है कि जब तक ये कानून वापस नहीं लिया जाएगा वो बॉर्डर पर डटे रहेंगे। इसी बीच आज सिंघू बॉर्डर पर किसानों ने केंद्र सरकार की बुद्धि शुद्धि के लिए हवन किया। उनका कहना है कि इस हवन से सरकार की बुद्धि की शुद्धि हो और किसानों की बात मान ली जाए। भारत के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती के मौके पर हर साल आज के दिन राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है। आज पूरा देश राष्ट्रीय किसान दिवस मना रहा है। वहीं किसान कृषि कानून के खिलाफ बॉर्डर पर तैनात हैं। इसी बीच प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने भी किसान दिवस पर ट्वीट करके किसानों को किसान दिवस की बधाई दी है। केंद्र सरकार के नए कृषि कानून के खिलाफ किसान पिछले 28 दिनों से आंदोलन कर रहे हैं। इस बीच एक तरफ आज पूरा देश राष्ट्रीय किसान दिवस मना रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय किसान यूनियन ने यह ऐलान किया है कि आज हम एक टाइम का खाना नहीं खाएंगे। किसान संगठनों ने लोगों से अनुरोध किया है कि वो आज दोपहर का भोजन ना पकाएं। किसान दिवस हर साल 23 दिसंबर को देश के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के जन्मदिन पर मनाया जाता है। नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसान संगठनों का आंदोलन लगातार जारी और इस बीच बीजेपी ने एक पोस्टर जारी करके बताया था कि पंजाब में एमएसपी से किसान खुश है। दरअसल इस पोस्टर में एक किसान की तस्वीर लगाई गई थी। पंजाब बीजेपी ने जिस हरप्रीत सिंह का पोस्टर बतौर खुशहाल किसान पेश किया है, वो सिंघू बॉर्डर पर कृषि कानूनों के विरोध में धरना दे रहा है। हरप्रीत सिंह के पोस्टर को लेकर सोशल मीडिया में खूब बवाल मचा और इसके बाद पंजाब बीजेपी ने पोस्टर को अपने Facebook पेज से डिलीट कर दिया। वहीं झज्जर में पांच साल की मासूम दुष्कर्म के बाद हत्या की वारदात के बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मामले में सख्त कार्रवाई करने के लिए मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर से बातचीत की, जिसके बाद प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है और जल्द मामले में कड़ी कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि झज्जर जिले में पांच साल की एक बच्ची का अपहरण करके उससे दुष्कर्म किया गया था और फिर आरोपी ने उसकी निर्मम हत्या कर दी थी।
देश में एक और जहां किसान आंदोलन को लेकर सियासत गरमाई हुई है, वहीं अब प्रदेश में एसवाईएल के मुद्दे भी राजनीतिक तूल पकड़ने लगे हैं। इस बीच प्रदेश के कृषि मंत्री जेपी दलाल ने कहा है कि एसवाईएल के मुद्दे पर अभी फैसला नहीं हुआ तो कभी नहीं हो पाएगा। उन्होंने कहा है कि एसवाईएल की मांग को लेकर सरकार बड़ी बड़ी रैलियां करेगी और पंजाब सरकार को जताएगी कि हरियाणा कमजोर नहीं है। खबर फरीदाबाद से आ रही है, जहां पर सेक्टर तीन में खुले मेन हॉल में एक गाय के गिर जाने से उसकी मौत हो गई। गाय के गिरने के बाद स्थानीय लोगों ने मौके पर ही रोड जाम कर दिया। दरअसल गाय को बचाने की तमाम कोशिश की गई, लेकिन वो मेन हॉल में बुरी तरह से फंस गई थी, जिसके बाद उसे जेसीबी की मदद से बाहर निकाला गया, लेकिन तब तक उसकी मौत हो गई थी।
सड़क इसलिए जाम करी गई है, आज गायें भी गिर रही है, वहां देखो कितने कितने ढेर लग रहे हैं, कोई एमसीएफ की तरफ से कोई काम नहीं होता, किसी का बच्चा भी गिर सकता है, किसी की माँ भी गिर सकती है, कोई भी हादसा गलत हो सकता है। सिर्फ सड़क से एक मीटर दूर है ये मेन होल, दो दो खुले हुए। पेट्रोल पंप के बिल्कुल सामने आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप कैमरे से लेके जाना, एक मीटर की दूरी पर सड़क से है, कोई पैदल चल रहा है फुटपाथ पे, सीधा का सीधा मेन होल में जाएगा। क्या नजर नहीं आता क्या? वैसे इसको स्मार्ट सिटी बनाने की बात करते हैं, वहां कचरा देखो आप, क्या हाल हुआ पड़ा है सड़क का।
दिल्ली से सटे फरीदाबाद में चाइल्ड हेल्पलाइन की टीम और स्टेट क्राइम की टीम ने एक संयुक्त ऑपरेशन चलाते हुए चार बच्चों को अलग अलग इलाके से बाल मजदूरी करने से मुक्त कराया। चाइल्ड हेल्पलाइन की टीम ने 1098 पर सूचना मिली थी कि जिसके बाद इस कार्रवाई को अंजाम दिया गया। फिलहाल आरोपियों के खिलाफ जेजे एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी।
जैसे आज मुझे थाने में कॉल आई थी, इस कॉल पर हमने चार बच्चे अलग अलग जगह से काम करते हुए रेस्क्यू किए गए, जिनमें दो बच्चे वर्कशॉप में कर रहे थे, दो बच्चे सर्विस सेंटर से रेस्क्यू किए गए हैं।
तो किस किस प्रकार की कार्रवाई इन अमल में लाई जाए?
देखो, बच्चों को रेस्क्यू करने के बाद बच्चे इनकी काउंसलिंग की जाती है, जिस जिस हिसाब से बच्चा काउंसलिंग में बताता है, बयान देता है, उसी हिसाब से उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है।
खबर पृथला से है, जहां पर बदमाशों ने बीती रात जमकर तांडव मचाया। बदमाशों ने एक कंपनी में जमकर तोड़फोड़ की, वहीं एक व्यापारी की गाड़ी को और लाखों रुपए लेकर फरार हो गए। वहीं पीड़ितों ने पुलिस को इसकी शिकायत भी की, लेकिन इसके बाद भी पुलिस ने अब तक आरोपियों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की है, कोई मुकदमा नहीं दर्ज किया है।
भाई साहब, ये रात को हमारे यहाँ पे गुंडागर्दी हुई है, खूब हमारे मारपीट करी है, तो तोड़ा है सारा, दरवाजे तोड़े हैं, लाइटें तोड़ दी, कैमरे तोड़ दिए। हमने दो दो कंप्लेंट पहले कर रखी है, एक कंप्लेंट कल रात को करी है, कोई कार्रवाई नहीं हो रही है इसमें। अब भी सुबह से, कल रात से, रात को दस बजे से कार मौका वारदात में कोई पुलिस वाला भी नहीं पहुंचा। हाँ जी, हाँ जी, ये काम हुआ।
तो क्या हुआ था वहाँ पे?
हाँ, तोड़ फोड़ करी है पहले उन्होंने, फिर आके रात को बहुत मतलब सारी चीज़ें फोड़ दी, लेबर को धमकी दी है, गाली गलौज करी है, फिर आके रात को गाड़ी को ही रोक ली और उस गाड़ी को तोड़ फोड़ करी है और लेके भाग गए उसको।
Harayana Bharat में फिलहाल मेरे साथ इतना ही। देश प्रदेश की तमाम अहम खबरों के लिए देखते रहिए हरियाणा भारत। नमस्कार।